हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आलोक बाजपेयी और मैं आपका जीएस जीके Educator आप लोगों के साथ डेली साढ़े चार बजे जुड़ता हूं। कल क्लास नहीं हो पाई थी, लेकिन आज कल वाली क्लास आपकी हो रही है और टाइमिंग हुआ है साढ़े तीन, तो यानी कि कल ये क्लास साढ़े चार बजे थी। ठीक है भाई, तो सबसे पहले तो जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं सभी लोग एक बार session को शेयर कर दीजिएगा, session को लाइक कर दीजिएगा। सारे लोगों का इंडिया के number one study channel wifistudy पर बहुत बहुत स्वागत है। और जितने भी लोग हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं, एक बात मन में अपने बिठा लीजिए कि हर जगह पर एक ही, कम से कम मेरे पास चालीस पचास बच्चों ने ये मैसेज किया हुआ है कि सर ssc cgl का जो है वो पैटर्न बदल गया। अरे भैया काहे परेशान हो, बदल गया तो बदल गया, क्या दिक्कत है उसमें। टीयर वन तो एज it is है, टीयर टू के लिए अभी से मेहनत करिए। रीजनिंग भाई पढ़ते हो ना आप, जो हम लोग टीयर वन में पढ़ते हैं, बस कंप्यूटर ही तो अलग पढ़ना है, तो कंप्यूटर अलग से पढ़िए, बाकी की सारी की सारी चीजें वैसे ही कंटिन्यू करिए। तो डरने की आवश्यकता नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है कि सर हम तो तीन साल से तैयारी कर रहे हैं, हमने तो मैथ का एक एक सर ये किताब लगा डाली, सर वो किताब लगा डाली, एक एक क्वेश्चन पढ़ लिया, कहाँ आ रहे थे भाई केवल इंग्लिश और मैथमेटिक्स। अब एक बहुत बड़ा चेंज, चेंज होना भी चाहिए, चेंज होते रहना चाहिए, घबराने की जरूरत नहीं है। जो विद्यार्थी चेंज से घबराते हैं, यूपीएससी में जब चेंज हुआ था तब भी लोग बहुत घबरा रहे थे, लेकिन धीरे धीरे देखो अनएक्सपेक्टेड तो कोई भी चीज नहीं होती कंपटीशन में। एज, सिलेबस, पैटर्न, सारी की सारी चीजें समय समय पर रिवाइज्ड जरूर होती रहती हैं। तो एसएससी के सभी हमारे प्यारे विद्यार्थियों, जो लोग भैया देखो सीरियस तैयारी कर रहे हो, बस मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा आप सभी विद्यार्थियों से कि लगो यार अभी से, ऐसा मत सोचना जीएस तो पढ़ रहे हो ना यहीं पर, उसको कंटिन्यू पच्चीस क्वेश्चन वहां पर भी आएंगे टीयर टू में, ठीक है ना भाई। एक सेक्शन में आपका मैथमेटिक्स रख दिया, एक सेक्शन में रीजनिंग रख दिया, वहां पर, वहां पर आपका एक एक क्वेश्चन जो है पहले सेक्शन में तीन तीन मार्क्स का है, यानी कि एक सौ अस्सी मार्क्स का, एक सौ वन एट्टी मार्क्स का हो गया वो। तो इधर आपका पच्चीस क्वेश्चन ये रख दिया जीएस का, और उसके बाद में आपका मैथ्स भी है, रीजनिंग भी है, कंप्यूटर भी है, सारी की सारी चीजें हैं, है वही यार, थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है भाई। तो कह रहे हैं इकोनॉमिक्स कहाँ से पढ़ें। देखो इकोनॉमिक्स के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं, इकोनॉमिक्स में करंट इकोनॉमिक्स को बहुत फोकस करो। जो विद्यार्थी करंट इकोनॉमिक्स को नहीं पढ़ते हैं, करंट इकोनॉमिक्स से मतलब समझते हो, जैसे फॉर एग्जांपल अभी एससीओ समिट समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ, अब तो करंट अफेयर से बहुत सारे सवाल बन सकते हैं।
समरकंद कहाँ है? उज्बेकिस्तान में है। उज्बेकिस्तान की राजधानी क्या है? ताशकंद है। एससीओ में कितने देशों ने भाग लिया? एससीओ का फुल फॉर्म क्या है? एससीओ की स्थापना कब हुई? ये सारी की सारी चीजें अब हो सकती हैं। एससीओ का अगला समिट कहाँ होगा? ऐसे जब भी कोई मुद्दा पढ़ते हो ना करंट अफेयर्स का, ट्रेडिशनल से जोड़ो। जितना ट्रेडिशनल इंफॉर्मेशन से उस टॉपिक को जोड़ोगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहने वाला है। ठीक है भाई, बस ये आप लोग करते रहिए, इजीली आप लोग एग्जाम पास कर जाएंगे। और जो विद्यार्थी थोड़ा सा अलग नहीं करेगा उसके लिए दिक्कत ही दिक्कत है भैया, बिल्कुल उसके लिए तो दिक्कत है ही है, इसमें कोई शक नहीं है। तो सबसे पहले तो ssc cgl से कितने लोग घबरा गए हैं पैटर्न से, कितने लोग घबराए हैं जरा हमें बताएं आप। बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है भाई, पैटर्न तो बदलेगा ही यार, सिलेबस तो बदलेगा ही, रिवाइज होगा, हमेशा नियम है, ये कोई आज का नहीं है, समय समय पर बदलाव और रिवाइज होता रहा है। देखो डिटेल में करंट मैं आपको पढ़ाऊंगा भाई, ठीक है अमरजीत, बिल्कुल। सबसे पहले तो मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फॉलो कर लीजिएगा। मेरा नाम है Alok Kumar Bajpai, हर जगह पर आप लोग मुझे Alok Kumar Bajpai, आलोक बाजपेयी के नाम से आप लोग फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, कोई भी कोर्स का Subscription लेना चाहते हैं, कोड लगा दीजिए भैया ABSIR10। इस कोड का प्रयोग करोगे तो निश्चित रूप से आप सभी विद्यार्थियों को डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलेगा, नोट्स मिलेंगे। अगर कोई विद्यार्थी आइकॉनिक Subscription लेता है, बहुत सारे बैचेस अभी हाल ही में शुरू हुए हैं, आप किसी बैच में इनरोलमेंट करें, बस ABSIR10 code का प्रयोग जरूर करें। किसी भी बैच में इनरोलमेंट कर रहे हैं, ABSIR10 code का प्रयोग जरूर कीजिए। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़ते हैं, सभी के सभी विद्यार्थी, ठीक है, याद रहेगा। आया ना, बहुत सारे बैचेस शुरू हुए हैं। प्लस कोर्स लेना है तब भी ABSIR10 code लगाना, आइकॉनिक लेना है तब भी। पहला क्वेश्चन है भाई, who was the leader of Vaikom Satyagraha? Vaikom Satyagraha के नेता कौन थे? बिल्कुल अमरजीत, आंसर कीजिए भाई। वाइकोम सत्याग्रह के नेता कौन थे? क्या आंसर होगा? देखो भैया, वाइकोम सत्याग्रह के नेता की बात करेंगे तो वाइकोम सत्याग्रह के नेता भाई नारायण गुरु। अहोम विद्रोह, अगर कभी अहोम विद्रोह के नेता पूछे जाएंगे तो गोपधर कुंवर हैं। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा पागल पंथी विद्रोह के नेता, तो हम कहेंगे यार करम शाह टीपू हो जाते हैं। ज्योतिबा फुले की जब हम बात करते हैं तो दो चीजों से जुड़े हुए, एक सत्यशोधक समाज इनका है, दूसरा गुलामगिरी पत्र भी इनका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहां पर हुई थी? जफर, बहादुर शाह जफर। बोलिए भाई। बिल्कुल, चांद कौन जुड़े हुए हैं भाई? चंचल कुमारी, बोलिए क्या दिक्कत है चंचल कुमारी जी को समस्या?
एक ना आईडी बनाई सख्त लौंडा है, अरे भैया बढ़िया आईडी नाम से बनाओ, लौंडा वोंडा से तुम आईडी बनाते हो यार, हैं? विद्यार्थी हो, सीजीएल तैयारी कर रहे हो। होता क्या ना कि जो आदमी का व्यक्तित्व होता है, जैसे एक आदत डाल लो व्यक्तित्व की, कोई भी काम करने की आदत डालो, कहीं पे बैठोगे वो चीज आ ही जाएगी, क्योंकि धीरे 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 वो आपके नेचर में शामिल हो जाती है। तो इसीलिए कहा जाता है ना, अच्छा स्वभाव, अच्छी आदतें, अच्छा बोलना, अच्छी संगति बहुत आवश्यक है। ये कहा गया है ना, हमेशा याद रखिए। जैसे मैं इसका एक एग्जांपल दूं, कभी भी कोई भी विद्यार्थी या कोई भी व्यक्ति डिप्रेशन में हो, ऐसा नहीं हर एक व्यक्ति होता है, मैं भी होता हूं, आप भी होते हो, बहुत सारे लोग, अच्छा बुरा समय सभी का चलता है। डिप्रेशन में जैसे कहा जाता है ठहराव आ गया, जो डिप्रेस व्यक्ति है वो एक दायरा बना लेता है, उस दायरे के अंदर नहीं आने देता किसी को। कहता हम ये सोच रहे हैं ये रामलाल खराब हैं, ये श्यामलाल अच्छे हैं, ये बहुत बेकार आदमी है, ये करता है, ये वो करता है, एक दायरा बना लेता है। देखते हो ना आप लोग। तो दायरे से हमेशा बाहर आइए और हमेशा जब भी बात करिए पॉजिटिव लोगों से, पॉजिटिव वाइब्स लीजिए। और बहादुर शाह जफर के बारे में हम लोग बातचीत कर रहे हैं, रंगून में इनका मकबरा याद रखिएगा, राजा राम मोहन राय का इंग्लैंड के ब्रिस्टल में और बहादुर शाह जफर का रंगून में, यंगून नाम हो गया। लाहौर में जहांगीर का मकबरा है, जहांगीर की पत्नी अनारकली का मकबरा है, सॉरी जहांगीर की पत्नी नूरजहां का मकबरा है, और इनकी प्रेयसी जहांगीर की जिनका नाम था अनारकली, उनका भी मकबरा आपका लाहौर में है। ठीक है भाई। कुतुबुद्दीन ऐबक का भी मकबरा लाहौर में, काबुल में बाबर का मकबरा है, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, गदर पत्रिका किस भाषा में पहली बार प्रकाशित हुई थी? फटाफट आंसर कीजिए भाई। नहीं, अभी ट्वेल्थ पर भी ध्यान देने की जरूरत है तुमको, तुम सीएचएसएल दे पाओगे ट्वेल्थ के बाद में। देखो गदर पत्रिका भी है, गदर एक पार्टी भी थी, गदर पार्टी अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में स्थापना की गई थी 1913 में। और गदर जो पत्र है, जो पत्रिका है, पहली बार ये उर्दू भाषा में छपी। हालांकि ये अंग्रेजी, पश्तून, पंजाबी, गुरमुखी सभी भाषाओं में ये छपती है, लेकिन पहली उर्दू में। कौन सा सही है इनमें से? राजेंद्र प्रसाद के सामने लिखा हुआ है ये चंपारण, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक के सामने लिखा हुआ है आर गांधी, खेड़ा सत्याग्रह के सामने लिखा हुआ है वल्लभ भाई पटेल। इनमें से कौन सा सही है? देखो बहुत ध्यान से समझोगे यार। चंपारण से जुड़े हुए हैं राजेंद्र प्रसाद, बिल्कुल सही, सौ टका सही। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक से आर गांधी बिल्कुल नहीं, एम गांधी थे, मोहनदास करमचंद गांधी, आर गांधी कहां से आ जाएंगे? ऐसे पेपर सेटर आपको यहां पर बीच में एकदम लड्डू जैसा डाल देगा आपको, अरे यार गांधी सही है यार, महात्मा गांधी लगाओ। ये महात्मा कहां से शुरू होता है? एम से, आर से थोड़े शुरू होता है, गलत हो जाएगा।
खेड़ा सत्याग्रह ये सही है, तो पहला वाला और तीसरा वाला सही है, दूसरा वाला गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महालवाड़ी प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? महालवाड़ी प्रणाली, क्या आंसर होगा भैया? देखो बहुत ध्यान से समझिए, रैयतवाड़ी है, महालवाड़ी है, ये सब हम लोग पढ़ते हैं। और महालवाड़ी व्यवस्था हॉल्ट मैकेंजी, रैयतवाड़ी पूछी जाएगी थॉमस मुनरो। कॉर्नवालिस की अगर बात करेंगे तो इनका मकबरा उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में स्थित है। Father of police service, father of civil service known Cornwallis. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा बकाला। बाबा बकाला एक सिख गुरु को कहते हैं और वो सिख गुरु हैं गुरु तेग बहादुर जी को बाबा बकाला कहते हैं। गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर बसाया। गुरु हरगोबिंद सिंह साहब जी ने अकाल तख्त बंगा की स्थापना की। गुरु नानक देव जी सिखों के पहले गुरु, इनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर को लाहौर के तलवंडी नामक ग्राम में हुआ था। याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, देखो बच्चे तो मेरिट बनती है बाद में, अभी कितने मार्क्स चाहिए मैं कैसे बता दूं अभी, तो पेपर पर डिपेंड होता है कितनी मेरिट जाएगी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा किसने दिया? जलियांवाला बाग बड़ा फेमस घटना, तेरह अप्रैल 1919 अमृतसर के जलियांवाला बाग मैदान में एक शांतिपूर्ण सभा का आयोजन किया जा रहा था सतपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को आजाद कराने के लिए। ठीक है, वहां पर लेकिन हंसराज नाम का एक व्यक्ति होता है, वो जाकर के पंजाब के गवर्नर माइकल ओडायर को सूचना देता है, अरे साहब वहां तो भैया कुछ चल रहा है, वहां तो हिंसक घटनाओं को अंजाम देने की योजना चल रही है। Michael O'Dwyer governor of Punjab तुरंत वहां पर सैन्य अधिकारी होता है जनरल डायर, आर डायर, उसको आदेश देता है। वो अपनी बख्तरबंद गाड़ियों के साथ पहुंचता है जलियांवाला बाग मैदान में, गेट पर वहीं पर सभी पुलिसकर्मियों को लगा करके गोली चलाने का आदेश देता है। और इसी घटना के विरोध में वायसराय की वर्किंग कमेटी से शंकरन नायर इस्तीफा देते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर नाइटहुड की उपाधि भी वापस कर देते हैं। खादी पहनना कांग्रेस के किस अधिवेशन में अनिवार्य किया गया? तो कांग्रेस के अधिवेशन से क्वेश्चन हमेशा आता ही आता है, बहुत ध्यान से समझिएगा भाई। कांग्रेस के अधिवेशन की जब भी बात करते हैं तो खादी पहनना जो अनिवार्य किया गया 1926 के अधिवेशन में, कहां पर? गुवाहाटी अधिवेशन में 1926। ठीक है, अध्यक्ष कौन थे? श्रीनिवास आयंगर अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हो गया भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्रोह के प्रकाश स्तंभ, विद्रोह का प्रकाश स्तंभ बेसिकली ये बात की गई है 1857 विद्रोह रिवोल्ट के बारे में। तो आप लोग बताओगे किसको कहा गया अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रकाश स्तंभ या केवल विद्रोह के प्रकाश स्तंभ किसको कहा गया है? क्या आंसर होगा?
बोलोगे भाई सारे लोग, सारे हमारे प्यारे विद्यार्थी आंसर करेंगे। देखो भाई, विद्रोह के प्रकाश स्तंभ की जब भी बात करते हैं, विद्रोह का प्रकाश स्तंभ कहते हैं हम लोग मौलवी अहमदुल्ला को। अगला सवाल आंसर कीजिए भाई, लवण पद्धति किसके द्वारा शुरू की गई? लवण पद्धति, कुछ लोग लवण पद्धति कुछ और समझ लेते हैं, भैया ऐसा नहीं है, समझोगे तो। यह व्यवस्था हिंदुओं के और सिखों के विवाहों की जो विवाह है उनकी जो पृथक व्यवस्था है, ये लवण पद्धति कहलाती है। हिंदू और सिखों के विवाह की पृथक पृथक व्यवस्था, इस व्यवस्था को लवण पद्धति के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? लवण पद्धति के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और यह शुरू की गई थी गुरु अमरदास जी के द्वारा, गुरुमुखी लिपि गुरु अंगद जी के द्वारा, ठीक है, याद रहेगा। और आदि ग्रंथ का संकलन गुरु अर्जुन देव ने दिया। मनोविज्ञान के पिता कौन है? कालिदास, नागार्जुन, चाणक्य, विल्हेम वुंट। कौन थे मनोविज्ञान के पिता? देखो बहुत बढ़िया समझ लेना, ये तो भारत के शेक्सपियर है, भारत के आइंस्टीन है, भारत के मैकियावेली हैं, चाणक्य। तो बचा क्या? विल्हेम वुंट मनोविज्ञान के पिता। इनको तीनों को याद कर लेना भाई। मैं फिर से बोले दे रहा हूं, भारत के शेक्सपियर महाकवि कालिदास, भारत के नागा, भारत के आइंस्टीन नागार्जुन, भारत का मैकियावेली चाणक्य को। आधुनिक आनुवंशिकी के जनक कौन है? Father of modern genetics. बहुत ध्यान से आंसर करिएगा, मैंने यहां पर लिखा हुआ है मॉडर्न जेनेटिक्स, नॉट जेनेटिक्स, मैंने लिखा हुआ मॉडर्न जेनेटिक्स। तो क्या आंसर होगा भाई? देखो भाई, फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स ये आपके मेंडल ही हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, फलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश या इनमें से कोई नहीं? फलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। गुड आफ्टरनून भैया, कैसे हो? अमित कुमार, अभिजीत। देखो फलों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है भाई आंध्र प्रदेश। किस राज्य में कक्षा में श्रीमद् भागवत गीता जो है वो पढ़ाई की जाएगी, किस राज्य में? ये भैया सिलेबस में रख दिया गया और ये कर दिया गया हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश 100% एलपीजी कनेक्शन, 100% कोविड 19 का वैक्सीनेशन वाला राज्य, ये सब भैया हिमाचल प्रदेश हो जाता है, याद रखना है आपको, ठीक है। बोलिए, बिल्कुल पढ़ोगे तो निश्चित रूप से क्लियर होगा। ये आंसर हो गया भाई। अगला सवाल है करंजमा बांध ये किस नदी पर है? करंजमा जो बांध है ये आपका किस नदी पर है करंजमा बांध? देखो भैया, करंजमा बांध की जब भी बात करोगे तो ये आपका गोदावरी हो जाता है। नासिक शहर जो है वो गोदावरी नदी के किनारे है। गोदावरी नदी को हम लोग वृद्ध गंगा भी बोलते हैं। और गोदावरी नदी को क्या कहा जाता है भाई? वृद्ध गंगा तो बोलते हैं, साथ में दक्षिण गंगा भी बोलते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी भी है। नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर है। और तभी जो है जम्मू शहर तवी नदी के किनारे है। हिमाचल प्रदेश का संबंध किस बांध से है? हिमाचल प्रदेश का संबंध क्या वो हीराकुंड बांध हो गया, सरदार सरोवर हो गया, भाखड़ा हो गया, टिहरी बांध हो गया? क्या आंसर होगा? फटाफट आंसर कीजिए भाई। देखो प्यारे विद्यार्थियों, हिमाचल प्रदेश का जो संबंध है वो किस बांध से है? तो आंसर हो जाएगा आपका भाखड़ा नांगल बांध से है हिमाचल प्रदेश का संबंध। हम लोग कहते हैं ना सतलज नदी पर है पंजाब हिमाचल दोनों में। सरदार सरोवर बांध हम लोग जानते हैं नर्मदा नदी पर है। हीराकुंड बांध महानदी पर है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर है। भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध है। मुल्ताई पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? साबरमती, लूनी, माही या तापी? मुल्ताई पहाड़ी से बोलोगे भाई, मुल्ताई पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? सही उत्तर क्या होगा? देखो भैया, मुल्ताई पहाड़ी से जो नदी निकलती है वो है तापी। कौन सी नदी है बच्चे? वो आपकी तापी नदी कहलाती है, मुल्ताई पहाड़ी से निकलने वाली नदी। अगला सवाल है भाई, मेटन कप किस खेल से संबंधित है? फटाफट आंसर कीजिए सारे लोग जल्दी से, फास्ट। देखो मेटन कप आपका रिलेटेड है शूटिंग से। कबड्डी में कितने खिलाड़ी? सात। खो खो में कितने खिलाड़ी? नौ। क्रिकेट में कितने खिलाड़ी? ग्यारह। ब्लैकबक नेशनल पार्क और Salim Ali wild life sanctuary ये कहां पर है?
देखो भाई बहुत बढ़िया, एकदम सही बच्चे, बहुत शानदार। ब्लैकबक नेशनल पार्क और सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य पूछा जाएगा भावनगर और गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है GATT, general agreement on tariff and trade, ये है GATT का फुल फॉर्म। और GATT जो है ये आपका हम लोग जानते हैं प्यारे विद्यार्थियों कि ये जो है आपका GATT, ये एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को यही आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन भी बनता है। और इसकी जो साइन किया गया था एग्रीमेंट, वो भाई साइन किया गया था उन्नीस सौ सैंतालीस में। नवजात बच्चे के शरीर में जल का भार उसके टोटल भार का कितने प्रतिशत होता है? बोलिए अर्चना, अमित, संपत, काजल, सारे लोग आंसर करते रहिए। नमस्ते भाई, बिल्कुल जितने विद्यार्थी नमस्ते कर रहे हैं सारे लोगों को भी नमस्ते। चलिए इसका आंसर हो जाएगा नवजात बच्चे के शरीर में जल का भार उसके भार का प्रतिशत होता है भाई कितना? पचहत्तर, सेवेंटी फाइव परसेंट होता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है राय भैना और काड़ भैना ये किसकी कुछ उपजातियां हैं? भील, थारू, गोंड या बैगा? राय भैना और काड़ भैना किसकी उपजातियां हैं? क्या होगा? भील, थारू, गोंड या बैगा? देखो भाई राय भैना और काड़ भैना की बात करेंगे तो ये आपका हो जाता है बैगा। एक पीपल के पत्ते पर, एक पीपल का जो पत्ता है उस पर सूर्य की प्लेटिनम छवि अंकित है, तो ये कौन सा पुरस्कार होगा? ये भारत रत्न। और भारत रत्न एक साल में तीन लोगों को ही दिया जा सकता है, तीन लोगों से अधिक नहीं। हालांकि इनकी सबकी शुरुआत पद्म पुरस्कार, भारत रत्न सबकी उन्नीस सौ चौवन में ही शुरुआत होती है। चमेली देवी जैन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? फटाफट आंसर करते रहिए भाई, सभी के सभी हमारे प्यारे विद्यार्थियों, शेयर करते रहिए session को, सटीक उत्तर करते रहिए। मैं साइड हो गया भाई। देखो बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है। चमेली देवी जैन पुरस्कार जो है आपका संबंधित हो जाता है पत्रकारिता से। ज्ञानपीठ पूछा जाए, व्यास पूछा जाए, सब साहित्य से। कलिंग पूछा जाए विज्ञान से। मधुपुर या मधु दानव का नगर किसे कहते हैं? पानीपत, हिसार, मथुरा, मेरठ। मधुपुर या मधु दानव का नगर किसे कहा गया है? कहना थोड़ा स्लो पढ़ाओ। चलो भाई, एक एक चीज आपको समझ में तो आ रही है ना विकल्पों से।
देखो भैया, मधुपुर या मधु दानव का जो नगर कहते हैं वो कहते हैं हम लोग किसको? मथुरा। क्रीड़ा राजधानी, क्रीड़ा राजधानी कहते हैं किसको? मेरठ को। क्रांति नगर किसको कहते हैं? मेरठ को। पानीपत को कहते हैं बुनकरों का शहर, बुनकरों का जो शहर है वो पानीपत को कहते हैं। यहां तक सबको क्लियर भैया? चलिए आगे बढ़ा जाए। चार ग्रहों को गैस दानव का भाग माना जाता है, कौन सा नहीं है इनमें से? देखो लिखने के लिए तुम बाद में दोबारा देख लेना वीडियो है, लिख नहीं पाओगे साथ में, ये तो संभव नहीं है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की तरह अगर बोलेंगे तो फिर बहुत लंबा चलेगा, एक प्रश्न में बहुत समय लगेगा, है ना। आप दोबारा देखिएगा तो फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी बहुत बढ़िया बोलते थे, ठहर ठहर के बोलते थे। कभी सुना है, मैं उनका बड़ा फैन रहा हूँ। और एक बार दिल्ली यूनिवर्सिटी में उनका प्रोग्राम था तो मैं उस समय वहीं था, तो उनके प्रोग्राम बड़ा बढ़िया वो बोले वहाँ पर, और तबीयत खुश हो गई थी उस समय। बड़ा स्ट्रगलिंग मोड में बीजेपी हुआ करती थी। चलिए, चार ग्रहों को गैस दानव का जो भाग है वो शुक्र को नहीं मानते हैं। अब ग्रह कितने माने गए हैं? आठ। सबसे बड़ा बृहस्पति, सबसे छोटा बुध, सबसे गर्म ग्रह शुक्र, भोर का तारा शुक्र, सांझ का तारा शुक्र, सबसे अधिक उपग्रहों वाला शनि, सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा? गैनीमेड है, किसका है? बृहस्पति का। सबसे छोटा उपग्रह डीमोस किसका है? मंगल का। लेटा हुआ ग्रह किसको बोलते हैं? अरुण को। रंग पूछा जाए तो हम हैं नीले, पति हैं पीले, शुक्र बहन चमकीली हैं, शनि है काला, लाल है मंगल और अरुण पर हरियाली है। हमें नीले मतलब हम लोग पृथ्वी पर रहते हैं तो पृथ्वी नीला ग्रह, पति है पीले मतलब बृहस्पति हो गया पति से तो पीला ग्रह हो गया। शनि है काला, काला ला, शनि हो गया, लाल है मंगल और अरुण हरा हो गया, हरियाली है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेरचिप जिला किससे संबंधित है? राजस्थान, सिक्किम, गोवा, मिजोरम। पहली बार लिए, चलिए बहुत बढ़िया भाई, इसी समय चलेगी। रात में मेरी क्लास आज नहीं, आज संडे है, मैं लगाना भी भूल गया था यार। कल क्लास एक चलेगी ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर रात में, और ये क्लास मैं लंबी लूंगा, सीजीएल स्पेशल है। कोशिश की जाएगी इसमें सीजीएल के सारे आए हुए क्वेश्चंस के विकल्प से क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं क्वेश्चन बना करके आप लोगों को जरूर यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ कल रात में साढ़े ग्यारह सवा ग्यारह बजे, और लंबी क्लास लेंगे हम लोग। ठीक है, सेरशिप जिला जो है ये आपका संबंधित हो जाता है भाई किससे? मिजोरम से। मिजोरम की राजधानी जो है भैया वो आइजोल है।
गोवा की राजधानी पणजी हो जाती है, हम लोग जानते हैं, ठीक है। सिक्किम भारत का पैंतीसवें नहीं छत्तीसवें संविधान संशोधन से पूर्ण राज्य बना 1975 में, लेकिन इसको भारतीय संघ में शामिल किया गया था पैंतीसवें संविधान संशोधन से, ठीक है। Hogenakkal waterfall is situated on which river? Hogenakkal झरना या जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? होगेनक्कल। फटाफट आंसर करिए भाई, फास्ट। बिल्कुल है भाई अभिजीत जी। देखो भाई, होगेनक्कल झरना जो है ये आपका किस नदी पर है? तो ये आपका हो जाता है कावेरी नदी पर। नर्मदा नदी पर जो बांध बने हुए हैं वो I S B M, Indira Sagar बांध, सरदार सरोवर बांध, बारगी बांध और महेश्वर बांध, ये आपके कावेरी नदी पर, ठीक है भैया। तूतीकोरन थर्मल पावर स्टेशन ये कहां पर स्थित है? Tuticorin thermal power station. Manisha Bhardwaj धन्यवाद। पीडीएफ हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा आपको, बिल्कुल। आलोक सर स्टडी पर भी मिल सकता है आपको, जीएस जीके बाय आलोक सर पर भी, आलोक सर स्टडी दोनों में देता हूं। देखो तूतीकोरन थर्मल पावर स्टेशन जो है वो आपका तमिलनाडु हो जाता है। कर्नाटक का जो नृत्य है वो यक्षगान है और हटरी है। तूतीकोरन हम समझते हैं ना, एक बंदरगाह भी है, पोर्ट भी है, तो तमिलनाडु का हो जाता है। मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल क्या होता है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कार्यकाल क्या होता है? फटाफट से भैया आंसर कीजिएगा। पांच साल, सात साल, चार साल या छह साल या पैंसठ साल में से जो भी पहले पूरा हो जाए वो। देखो भाई, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो कार्यकाल है वो होता है आपका छह साल या पैंसठ साल, जो भी पहले पूरा हो जाए वो। बाघमारा रिजर्व फॉरेस्ट ये कहां पर है? बाघमारा रिजर्व फॉरेस्ट। आजकल अभी न्यूज में चीता चीता बहुत चल रहा था, नामीबिया का चीता आ गया, चीता आज किसी ने वीडियो डाल दिया कि ची, चीता जो है वो जो है वो बिल्ली की तरह कर रहा है, म्याऊं म्याऊं करके कर रहा है, पता नहीं लोग बना बना के खूब डालते हैं। तो चीता चीता हर न्यूज चैनल, चीता आ गया, चीता आ गया, मारे चीता मैं पूरा कर दिया। तो हम लोगों ने देखा कि वहां पर चीता का बाकायदा कहाँ पर छोड़ा गया है, जरूर याद करेंगे, कूनो, मध्य प्रदेश वाले में कूनो में, ठीक है। तो वो आप लोग याद रखिएगा, ठीक है ना। अभिजीत बाबू बोलिए।
सैमान दास, सलीम गुप्ता। इसका आंसर हो जाएगा बागमारा रिजर्व फॉरेस्ट मेघालय। ठीक है, नोकरेक नेशनल पार्क अगर पूछा जाएगा तो ये भी मेघालय। डफला पहाड़ी कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश, याद रखना है भाई। इसका पुराना नाम क्या है? NEFA, North East Frontier Agency, याद रखिएगा। असम में पूछा जाएगा काजीरंगा नेशनल पार्क, मानस, गरम पानी, सोनाई रूपा, ये सभी असम में है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो भोपाल कैपिटल हो जाती है। बोत्सवाना का संबंध कौन से डेजर्ट मरुस्थल से है? अटकामा हटा दो यार, चिली का आए तो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट हो गया, और ये बात कर रहे हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, तो ये तो हटा दो, ये तो होगा नहीं। गोबी एशिया का हो जाता है तो ये भी हटाओ यार, होगा नहीं। अब बचा हमारे पास कालाहारी एंड सहारा। सहारा की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो सहारा जो है वो आपका कुछ यहां पर है, ये वाला एरिया, ठीक है। तो ये ऊपर का भाग है, बोत्सवाना ऊपर तो है नहीं यार, तो नीचे की तरफ है, तो हमारा आंसर क्या होगा यार? कालाहारी। विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट है सहारा, इसका आकार लगभग यूएसए के बराबर है एरिया में। कौन केंद्रीय सूची में शामिल है? डाक टेलीग्राफ, फौजदारी कानून, भू राजस्व या पुलिस? बोलिए भाई जल्दी से। देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। केंद्रीय सूची में शामिल है ये आपका हो जाता है डाक और टेलीग्राफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खट्टे फल आमतौर पर पैदा होते हैं। खट्टे फल जो है वो आमतौर पर पैदा होते हैं कहां? भूमध्यरेखीय क्षेत्रों में, ठंडे तापमान वाले में, अभियांत्रिकी क्षेत्रों में या अल्पाइन क्षेत्रों में। खट्टे फल हमेशा, खट्टे फल हमेशा पैदा होंगे कहां? अभियांत्रिक क्षेत्रों में। What is the biological name of wheat? गेहूं का जैविक नाम क्या है भैया? होमोसेपियंस सेपियंस मानव का है। मैंगीफेरा इंडिका ये भी नहीं है तो आम का हो जाता है। ट्रिटिकम एस्टाइवम ये हो जाता है। Indian Institute of Horticulture Research located कहां पर है? भारतीय बागवानी संस्थान, भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? बोलिए भाई सारे के सारे लोग जल्दी से। देखो भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान की बात करोगे तो भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान बेंगलुरु, कहां पर बच्चे? बेंगलोर में। हैदराबाद को हम लोग हाईटेक सिटी बोलते हैं, जो हाईटेक सिटी है वो आपका हैदराबाद कहलाता है। दिल्ली की बात करोगे एनसीआर बनाया गया इसको सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। सार्क का पहला शिखर सम्मेलन कहां हुआ? South Asian Association for Regional Cooperation SAARC, headquarter Kathmandu में है। 1985 में इसका गठन हुआ, स्टैब्लिश हुआ और इसका शिखर सम्मेलन पहला कहां हुआ? ढाका में। बात समझ में आ गई भाई? प्रशांत, क्रेजी, चंबल बॉय, बोलोगे भैया?
सारे लोग। और आज अगर आप लोग अनअकैडमी लर्नर ऐप पर मेरे साथ नहीं जुड़े हो तो आज अनअकैडमी लर्नर ऐप पर जरूर जुड़िएगा। कितने बजे जुड़ना है? 9 पीएम पर। सभी को अनअकैडमी लर्नर ऐप पर 9 बजे जरूर जुड़ना है रात में, ठीक है? क्लास होगी आपकी। इंद्रधनुष के अंतिम रंग हैं बैंगनी, लाल, बैंगनी, हरा, लाल, हरा या लाल, नीला। इंद्रधनुष के अंतिम रंग कौन से हैं? फटाफट आंसर करोगे भैया। देखो भैया, इंद्रधनुष के अंतिम रंग हैं बैंगनी और लाल। बिबग्योर लिखते हो ना, बिबग्योर। राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाते हैं? 24 मई, 31 मई, 22 मई या 12 मई? प्रशांत, काजल, शिवांश गुप्ता, बहुत बढ़िया। इसका आंसर हो जाएगा भाई आपका 24 मई, ठीक है। 31 मई को नो टोबैको डे मनाते हैं या एंटी टोबैको डे मनाते हैं। Who was the investor of, sorry, who was the inventor of electromagnet? Inventor मतलब आविष्कारक। Who was the inventor of electromagnet? जो विद्युत चुंबक है उसका आविष्कार किसने किया या उसका आविष्कारक कौन है? विलियम स्टर्लियोन या वोल्टा, एलिजा ओटिस या थॉमस एडिसन। देखो भाई बहुत ध्यान से समझिएगा। विलियम स्टर्लियोन जो हैं ये आपके हो जाते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट, विद्युत चुंबक के। जो ओटिस बाबू हैं इन्होंने लिफ्ट का आविष्कार किया, थॉमस एडिसन ने सिनेमेटोग्राफ और इन्होंने इलेक्ट्रिक बल्ब भी बनाया था। Fundamental duties were incorporated in the constitution of India by the, मौलिक कर्तव्य भारतीय संविधान में निगमित किए गए थे बत्तीसवें संविधान संशोधन से, बयालीसवें से, पंद्रहवें से या छियालीसवें से? किससे निगमित किए गए थे? देखो भैया बढ़िया सवाल है। मौलिक कर्तव्य यूएसएसआर के संविधान से लिए गए सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर, और इसको बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया। कब? 1976 में। कौन केंद्रीय सूची में शामिल है? केंद्रीय सूची में देखो भैया ये नहीं शामिल, ये नहीं शामिल, ये नहीं शामिल, डाक और टेलीग्राफ केंद्रीय सूची में शामिल है, ठीक है। ये तो हम लोगों ने कर लिया क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। भारत की गंडक नाम की नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? गंडक नदी को बोलोगे भाई? देखो गंडक को वैदिक काल में सदानीरा कहते थे। वैदिक काल में गंडक को हम लोग सदानीरा कहते थे, ठीक है। और नेपाल में जो जानते थे इसको तो जानते थे नारायणी नदी के नाम से। निम्नलिखित में से किस गुप्त सम्राट ने स्वयं को लिच्छवी दौहित्र कहा? कौन से गुप्त सम्राट ने स्वयं को लिच्छवी दौहित्र कहा? श्रीगुप्त तो गुप्त वंश के संस्थापक हैं, और लिच्छवी दौहित्र जो कहा है वो कहा है समुद्रगुप्त ने। इनको भारत का नेपोलियन भी कहते हैं समुद्रगुप्त को। चंद्रगुप्त द्वितीय का उपाधि थी परम भागवत, याद रखना है। उज्जैन को इन्होंने अपनी कैपिटल भी बनाया था। दूसरी सारगैसो सी, ये कौन से ओशियन में, कौन से महासागर में है? सारगैसो सागर। बोलोगे भाई? विनीत, सतीश, क्रेजी चंबल बॉय, अमरजीत कुमार, ठाकुर साहब, भदौरिया, रंजीत, बोलोगे महेश गौतम, सारे लोग। देखो भाई ये सारगेसो समुद्र जो है ये आपका अटलांटिक महासागर में, कहां पर? ये अटलांटिक महासागर में स्थित है। हिंद महासागर में 90 डिग्री ईस्ट रीच जो है ये आपकी हिंद महासागर में है। मुगलों के दौरान कृषि दशाओं के बारे में सबसे महत्वपूर्ण सूचना का स्रोत कौन सा है? मुगलों के बारे में कृषि दशाओं के बारे में सबसे महत्वपूर्ण सूचना का स्रोत क्या है? तो आंसर हो जाएगा आईने अकबरी। किसने लिखी है ये? ये लिखी है अबुल फजल ने, ठीक है। मुंतखब उल लुबाब किसकी रचना है? ये आपकी खफी खां की रचना है। भारत में सबसे कम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? सबसे कम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? आंसर क्या होगा? ओशियन महासागर होता है, सी समुद्र होता है, बहुत अंतर होता है। सबसे कम लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश दमन दीव हो जाता है, ठीक है। सबसे कम साक्षरता वाला केंद्र शासित प्रदेश, तो यह साक्षरता में सबसे कम दादरा नगर हवेली, ठीक है। और सबसे अधिक साक्षरता वाला यूनियन टेरिटरी तो लक्षद्वीप। मर्कोसुर ये कौन से भाई व्यापार समूह है, कहाँ का? अफ्रीका का है, एशिया का है, लैटिन अमेरिका का है, दक्षिण पूर्वी एशिया का है? क्या होगा बोलो भदौरिया जी। ठाकुर साहब भदौरिया को लिखे हैं अपना नाम।
हम समझाएंगे अंतर, ऐसे प्रश्न इसीलिए बनते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी वाले session में आप देखोगे हमारे पुराना वीडियो सर्च करो, ओशियन आलोक सर करके आ जाएगा इसमें यूट्यूब में, तो मैंने वहां पर समझाया यार। मर्कोसुर जो है ये आपका लैटिन अमेरिकी व्यापार का एक ग्रुप है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये पूरा मैंने इसके बारे में लिख दिया। 17 जून 2006 को हस्ताक्षर किए गए एक पूर्ण सदस्य बनने से पहले वेनेजुएला को पराग्वे ब्राजील की संसदों द्वारा इसका अनुमोदन चाहिए। दिसंबर 2004 के राष्ट्रपति शिखर सम्मेलन में मर्कोसुर संसद की स्थापना पर भी सहमति बनी। तारबेला बांध कौन सी नदी पर है? तारबेला बांध मेरा क्लास यहीं पर होता है भाई, बिल्कुल। देखो भाई, तरबेला बांध जो है ये आपका तरबेला बांध हो जाता है भाई सिंधु नदी पर। कौन सी नदी पर? सिंधु नदी पर। झेलम जो है वितस्ता इसका नाम था। चेनाब की बात करते हैं तो सलाल परियोजना और दुलहस्ती परियोजना, ये सब चेनाब पर। ब्यास नदी की बात करते हैं पोंग बांध, ये ब्यास नदी पर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, मोतीलाल चिमनलाल सीतलवाड़ थे पहले सीएजी, पहले अटॉर्नी जनरल, पहले सीईसी या पहले chief justice of India? Motilal Chimanlal Setalvad, ये मोतीलाल चिमनलाल सीतलवाड़ भाई पहले अटॉर्नी जनरल थे। अटॉर्नी जनरल को भारत का पहला विधि अधिकारी कहते हैं, सीएजी को भारत का पहला लेखा अधिकारी कहते हैं। अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 में है, सीएजी आर्टिकल 148 से 151 के बीच में। Which city is known as Deccan Queen city? किसको कहते हैं भाई डेक्कन क्वीन सिटी? क्या आंसर होगा? पेड क्लास की बात कर रहे हो? एसएससी की क्लास कितने लोग मेरे लेना चाहते हैं? एकदम एसएससी सोचते हैं पेड कोर्स मिल जाएगा एसएससी का पूरा कंप्लीट। हाँ मिल जाएगी भाई, बिल्कुल मिल जाएगी आपको। ये आइकॉनिक वाले की बात कर रहे हो ना? हाँ आइकॉनिक में आपको प्रिंटेड मिलेगा भाई। अच्छा पंडित, मैं समझ गया पंडित तुम्हें, तुम परमानेंट तुम यहाँ ब्लॉक हो जाओगे। किस शहर को डेक्कन क्वीन सिटी के नाम से जानते हैं? तो आंसर हो जाएगा पुणे। और पुणे आपका मूला और मूठा नदियों के किनारे। ठीक है भाई, याद रहेगा। आवाज तो प्रॉपर है भैया, साउंड अगर किसी की दिक्कत हो रही है तो अपने साइड से रिफ्रेश करें बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनओ की स्थापना किस शहर में हुई थी? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो स्थापना है वो कौन से शहर में हुई थी? देखो भाई, यूएनओ जो है 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना होती है और इसकी स्थापना सैन फ्रांसिस्को में होती है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क में। वाशिंगटन डीसी भी बड़ा शानदार शहर है जो पोटोमैक नदी के किनारे है। डीसी का मतलब डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया होता है। ये क्वेश्चन आपका बैंक पीओ में भी पूछा जा चुका है। ठीक है, अमेरिका में या सैन फ्रांसिस्को और कहाँ है? शिशुपाल वध के रचयिता कौन है? देखो भाई, शिशुपाल वध के जो रचयिता हैं वो है माघ, और जो भास हैं ये स्वप्नवास दत्ता के, स्वप्नवास दत्ता के कौन है? भास हैं। और अश्वघोष जो हैं ये आपके बुद्ध चरित के हैं। कामंदक जो हैं ये नीतिसार के हैं। ठीक है भैया। क्षेत्रफल के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों में सबसे बड़ा कौन सा है? क्षेत्रफल के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों में सबसे बड़ा कौन सा है? क्या करोगे अभिजीत जान करके? क्या करोगे जान करके? क्या नहीं चल रहा है आपका? पंडित नहीं दिखाई दिया पंडित बाबू। क्षेत्रफल के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों में सबसे बड़ा कौन सा है? क्षेत्रफल के अनुसार पूर्वोत्तर राज्यों में सबसे बड़ा अरुणाचल प्रदेश है।
कुछ बच्चे बड़ा लिखते पूछते हैं, सर आपकी सैलरी क्या है, सर आपके पास गाड़ी कौन सी है, सर आप कहाँ रहते हो, सर आपके मोहल्ले क्या नाम है। कॉन्सेंट्रेट ऑन कंटेंट, कंटेंट पर कंसंट्रेट करो, क्लास पर कंसंट्रेट करो, समझो, बहुत सारी चीज़ें हैं। आप लोग जानना चाहते हो देख लेना भैया तुम लोग, बिल्कुल बिल्कुल। देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विधानसभा में राज्यपाल एक एंग्लो इंडियन को कौन से आर्टिकल के तहत मनोनीत करता है? ठीक है भाई, देखो भैया ये विधानसभा में राज्यपाल एक एंग्लो इंडियन को आर्टिकल को जो है भाई वो मनोनीत करता है आर्टिकल 333 से, और 331 वाले में लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन मनोनीत करता था, तो समाप्त हो गया ये नियम। राज्यसभा आर्टिकल 80 में है और हाई कोर्ट 226 से पांच प्रकार की रिट जारी करता है मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हम लोगों ने कर लिया है भाई। निम्नलिखित में से बौद्ध के विषय में कौन सा सुमेलित नहीं है? पिता शुद्धोधन, माता महामाया, बेटा राहुल या घोड़ा चेन्ना। अनअकैडमी पर क्लास है रात में नौ बजे। ठीक है भैया, रात में नौ बजे जुड़िएगा। बिल्कुल है भैया क्लास, क्यों नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा बौद्ध के विषय में कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आप कहोगे यार चिन्ना जो है ये सारथी का नाम था, और जो घोड़ा है वो कंथक घोड़े का नाम था। भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को कब शामिल किया गया? तो 1976 में शामिल किया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन से यूएसएसआर से मौलिक कर्तव्य लिए गए थे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर। ठीक है भाई, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। नहीं पंडित अभी तुम लिख रहे थे ना, अब पंडित लिख रहे हैं सर आपके लिए जान भी हाजिर है। क्यों लिख रहे थे ऐसा? कुछ विशेष कारण है, नाराजगी है हमसे कोई? क्यों पंडित जी?
नहीं नहीं बोलो पंडित, लिख रहे थे ना अभी तुम, अब तुम एकदम लाइन पे आ गए, लिखने लगे उल्टा उसका जस्ट अपोजिट। देखो भैया एक चीज याद रखो, लगभग पंद्रह साल से मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, बहुत सारे एग्जाम्स की तैयारी कराई, क्लास में ऑनलाइन भी पढ़ाया, ऑफलाइन भी पढ़ाया। ऑनलाइन भी लगभग पाँच छः साल से ऑनलाइन, उससे पहले ऑफलाइन भी पढ़ाया, ठीक है, लंबे समय तक। तो क्लास में, हर क्लास में जो बच्चे होते हैं ना, एक बच्चा ऐसा है जो एकदम साइलेंट है, बड़ा मेरा ये तजुर्बा है, वो धीरे से सही उत्तर यहाँ पर दे देगा, कोई हाईलाइट होने की जरूरत नहीं। ये जो बच्चा है ना, इसका जो सिलेक्शन रेशियो रहता है वो पचासी से नब्बे परसेंट ऐसे बच्चों, ठीक, बहुत ध्यान से समझिए। और एक बच्चा ऐसा है जो एकदम मारे जबरदस्त तरीके से आंसर दे रहा है, ईमानदारी से देता है आंसर, इनका भी सिलेक्शन रेशियो लगभग इसके बराबर है, ठीक। और एक बच्चा ऐसा है जो इधर उधर गूगल करके, हम सब समझते हैं ना जब देर लगती है बहुत सारे विद्यार्थी कहते गूगल करके दे रहे हैं सर, फिर कहते हैं सर देखिए हमने लिख दिया, सर लिख दिया, ये देखिए सर हमारा उत्तर सही है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, इनका जो सिलेक्शन रेशियो है वो बहुत कम होता है। अब एक ऐसे बच्चे हैं, दो मिनट यहाँ क्लास किया, दो मिनट किसी दूसरे सर से किया, पांच मिनट कहीं और किया, छह मिनट कहीं और किया, और दिन भर में सत्तर क्लास कर रहे हो, कोई लाभ नहीं, जीरो स्थिति रहेगी। कोई एक कोई जरूरी नहीं आपको मेरा अच्छा लग रहा है मेरे से पढ़ो, किसी भी टीचर का, किसी भी Educator का आपको अच्छा लग रहा है, जो आपको समझ में आ जाए वो आपके लिए सबसे अच्छा। आप उनकी क्लास लगातार फॉलो करिए। ऐसा मत करो यार कि दस मिनट कर लो, पांच मिनट कर लो, पांच मिनट दूसरे सर की कर लो, तीन मिनट उन सर की, कोई लाभ नहीं होने वाला। तो इसलिए हमेशा क्लास के दौरान कंसंट्रेट हुआ करो कंटेंट पर, विकल्पों पर। अब जैसे ये, ये सवाल है, ठीक है, अभी हमने बता दिया, अभी इसका घुमा हुआ एक सवाल थोड़ा सा हमने डिस्कस किया था, उसमें यह क्वेश्चन नहीं था। अब ये 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ, देखो एक क्वेश्चन यहां से बना दिया। अब बयालीसवें संविधान संशोधन से समाजवादी पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए प्रियम्बल में, एक दूसरा क्वेश्चन मिल गया। 1976 से जो मौलिक कर्तव्य जुड़े हैं वो कौन से पार्ट में रखा गया, फोर ए में रखे गए। उन्नीस सौ बावन इंपॉर्टेंट है क्योंकि 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद बनता है, ठीक है भाई। तो दो क्वेश्चन मिले ना आपको यहां से, ये दो विकल्पों से। उपराष्ट्रपति का पद किस देश के संविधान से लिया गया है? उपराष्ट्रपति का पद देखो भाई, उपराष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति का पद, फंडामेंटल राइट सब अमेरिका के संविधान से, डीपीएसपी आयरलैंड के संविधान से, directive principles of state policy. Sardar Vallabh Bhai Patel कौन से आंदोलन के अग्रणी थे? भूदान आंदोलन बिल्कुल भी गलत, विनोबा भावे थे इससे जुड़े हुए। नमक सत्याग्रह गांधी जी 12 मार्च 1930 को दांडी मार्च शुरू किया, साबरमती आश्रम से लेकर के नवसारी जिले के दांडी नामक स्थान पर पहुंच करके इन्होंने नमक कानून तोड़ा, अपने हाथों से नमक बनाया गांधी जी ने। बारदोली सत्याग्रह से जुड़े हुए सरदार वल्लभ भाई पटेल 1928 में बारदोली सत्याग्रह हुआ और बारदोली की महिलाओं के द्वारा ही इनको सरदार की उपाधि भी दी गई थी। स्वदेशी आंदोलन 7 अगस्त 1905 सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने शुरू किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मोनोसेकेराइड एक प्रकार है किसका? एनर्जी का, प्रोटीन का, फैट का या कार्बोहाइड्रेट का? बोलिए भाई। देखो भाई, मोनोसेकेराइड एक टाइप है कार्बोहाइड्रेट का। सबसे अधिक प्रोटीन हम लोग जानते हैं यार सोयाबीन में होता है, और फैट हम लोग कहते हैं मक्खन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री या जवाहरलाल नेहरू? देखो भाई, योजना आयोग प्लानिंग कमीशन 15 मार्च 1950 को बना है। कब बना है? 15 मार्च 1950 को बना है भैया प्लानिंग कमीशन, ठीक है ना। और प्लानिंग कमीशन के जो पहले उपाध्यक्ष थे वो थे आपके गुलजारी लाल नंदा, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चुकिका माता किस धातु से संबंधित है? चुकिका माता जो है वो कौन से धातु से संबंधित है? एक माइन है जो आपकी तांबे की है, चिली में हम लोग जानते हैं ये चुक्का माता। सोने से रिलेटेड भारत में कोलार और हट्टी की माइंस है, ये भी आप लोगों को याद रखना। अभिनव भोज और आंध्र भोज की उपाधि कौन धारण करता है? अभिनव भोज और आंध्र भोज। देखो भाई, अभिनव भोज और आंध्र भोज की उपाधियां जो हैं वो कृष्णदेव राय की हैं, और कृष्णदेव विजयनगर साम्राज्य के तुलुव वंश से संबंधित रहे। किस वंश से संबंधित है? तुलुव वंश से। ठीक है भैया, याद रहेगा। तो यहीं तक रखेंगे भाई क्लास को, जितने लोग भी जुड़े हुए हैं। रात में 11:15 पे आप लोग जरूर जुड़िए मेरी क्लास से।
यूट्यूब पर, और रात में नौ बजे आपको wifistudy पे नहीं, रात में नौ बजे आपको जुड़ना है अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, ठीक है भाई। ये आप लोग देख सकते हो, रिपोर्ट एंड विन है एक महत्वपूर्ण चीज। दूसरी चीज, session अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके, थैंक यू। बिल्कुल भाई, हम डिटेल में पढ़ाएंगे इकोनॉमिक्स आप, बिल्कुल। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।